दोस्तो किराय के मकान में खुली एक छोटी सी कंपनी की आज दो फैक्टरियां हैं आज हम बात करने वाले हैं प्रिया मसाले के बारे में आज वो लीडिंग प्लेयर हैं मसाले के मार्केट में इस कंपनी के डारेक्टर ब्रजेश्टी पाथी दे 1-2-1 चार प्रोडक्ट लॉंच किये जो आज बड़े ब्रांड के नाम से जाने जा रहे हैं पहला प्रिया मसाले, दूसरा प्रिया चाय, तीसरा प्रिया चार और प्रिया अगरबत्ती आज प्रिया मसाले इतना पापुलर के हुआ, तो हर एक प्रोडक्ट की अपनी एक स्टोरी होती है इस स्टोरी को जानने के लिए मैं आपको एक बैक्स स्टोरी पल ले जाऊंगा जहां से उन्होंने एक सुरुवात की दी किराय के मकान में रहने वाले ब्रिजेश्ट रिपाठी ने एक छोटी सी कमपनी से सुरुवात की साधी पैकिंग के साथ लेकिन क्वालिटी का बहुत ध्यान रखा इससे पहले ब्रिजेश्ट रिपाठी हर्याडा की किसी कमपनी में नौकरी करते थे रोजगार की तालास में वो चित्रकूट से पलाइन कर गए थे, एक बार वो हरियाडा से मसाला लेकर के आये थे, उनकी पत्नी रीता जुपाठी ने उसी मसाले से सबजी बनाई और सबजी स्वाधिहीन थी, बेकार थी, इस वज़े से वज़ेस जुपाठी ने एक निनना ल सके और घर जैसे मसाले हो, जैसे पहले खड़े मसाले लेकर के लोग घरों में पीशा करते थे और उससे सबजी बनाई करते थे, एकदम सुद्ध स्वाधिष्ट भोजन बना करता था, यहीं सोच करके उन्होंने एक छोटी सी सुरुवात की, जो एक बड़ा ब्रांड बना और वजह ये थी, कि एक बार चित्रकूट डियम के कीचेन तक मसाला पहुच गया था, डियम साब ने जब खाना खाया, तो सबजी बहुत स्वाधिष्ट बनी थी, इससे उन्होंने खाना बनाने वाले से पूछा, कि यह मसाला कौन सा है, तो खाना बनाने वाले ने बताया कि यह तो चित्रकूट का मसाला है, यहीं बनता है, और घरिलू कुटिर उद्दोग का यह मसाला है, डियम साब के मने में जिग्यासा जागी कि आखिरकार यह मसाला चित्रकूट में कहा बनता है, उन्होंने तब ग्रामोद्योग अधिकारी को फोन लगाया, और बात की और उनके वरकर्स से मिले, वहाँ क्वालिटी चेक की, तो क्वालिटी में बेबी साल पाया गया, तब ग्यम दलिद गुपता ने कहा था कि एक दिन ये भारत ही नहीं दुनिया का नमबर वन ब्रांड बनेगा, यहीं से ब्रिजिस्ट रिपाठी के कॉन्फिडेंस में बड पर जाना और आज उनकी दो फैक्ट्रिया हैं, तो दोस्तों जितना पापूलर के हुआ, विजिस्ट रिपाठी ने एक बात देखी कि किश्वी सधी में अभी सब से ज़्यादा लोग कहां पाय जाते हैं, सिदी सी बात है, इस समय लोग सोसल मेडिया में, दिश्टल मेडि और टाइजिंग होने लगी, लोग आपस में बात करने लगी, मसाला अच्छा है, सब्जी स्वादिष्ट बनती है, और गुर्वत्ता है, इस से प्रिया मसाले की मार्केट में दिमांड बाह गई, बढ़ती दिमांड को देखते हुए, उन्होंने प्रिया अचार मार्केट लगे, तो इस तरह से उनका ठेंकिंग प्रोसेस आगे बढ़ता है, और वो सोचने लगते हैं कि चाय का भी बहुत बड़ा मार्केट भारत के अंदर है, और क्वालेटी वाली चाय लोग को नहीं मिल पा रही थी, तेजपत्ती वाली चाय, अच्छी चाय मिलना बड़ा मु भारत में, कभी ना खत्मने वाला धर्व, तो आगे उन्होंने सोचा कि भारत की ज्यादा तरजनता धार्मिक है, आध्धात्मिक है, सभी अगरबत्ती और धूबत्ती का प्रियोग बहुत ज्यादा करते हैं, लेकिन एक समस्या मार्केट में आकर खड़ी हो गई, कि सस्ते दाम पर अच्छे दाम पर लोगों को सुगंधित और अच्छी अगरबत्ती धूबत्ती नहीं मिलने लगी, इससे उन्होंने सोचा कि क्यों ना, अगर हम गुरत्ता पूर्ण, सुगंधित और अच्छी अगरबत्ती, धूबत्ती, सस्ते और अच्छे दाम पर उतारेंगे तो लोगों को 100% पसंद आएगी अगर बत्ती मार्केटी में उतारे तो 12 साल की इस जर्णी में बुंदेल खंड उत्तर प्रिदेश के चित्रकूट से एक बड़ा ब्रांड प्रिया नाम से ख़़ा हुआ और प्रिया के चारों प्रोडक्ट अब एक्सपोर्ट और शुरू होगा यानि कि उत्तर प्रिदेश और भारत के मसाले का एक और ब्रांड जो प्रिदेशों में धमाका करने जा रहा है धमाल मचाने जा रहा है